हमारा बच्चे फर्स्ट क्वेश्चन है आज, we have to find pH of buffer. तो अच्छा आज हम डिस्कस करेंगे, हमारे पास इसका एक और क्वेश्चन भी है। The question is derivation of Henderson's equation, pH of buffer solution या derivation of Henderson's equation. क्योंकि हम buffer की बात करें इससे इसका आंसर नोट करेंगे जी, acidic buffer is prepared as, acidic buffer is prepared as, कैसे प्रिपेयर करोगे आप? प्रिपेयर्ड एज, हमने क्या बात की थी कि एसिडिक buffer में आपको वीक एसिड चाहिए होता है, आपको वीक एसिड चाहिए और स्ट्रॉन्ग बेस का साल्ट चाहिए। तो हम ये कहते हैं H A, let us suppose हमारा वीक एसिड है, तो ये बच्चा आयनाइज कैसे होगा? ये आयनाइज होगा एच पॉजिटिव आयन और ए नेगेटिव आयन। इस एसिड की बेस है ए नेगेटिव, तो आप इसका साल्ट ले लोगे एन ए ए, तो ये आपका बन गया एसिडिक buffer. क्या बन गया जी? Acidic buffer. Reaction number one, reaction number two. तो we write acidic buffer is prepared as. तो ये आप रिएक्शन दोनों नोट कर लें। अब मुझे बताएं, एक बहुत सिंपल डेरिवेशन है, बहुत आसान डेरिवेशन है। मुझे बताएं K A for above reaction is. अब हम क्या करेंगे, के ए लिखेंगे, रिएक्शन वन में एसिड है तो उसके रिस्पेक्ट से, तो बच्चे के ए का आंसर आएगा के ए इक्वल टू, क्या फार्मूला था, प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट। तो बच्चे रिएक्शन वन के प्रोडक्ट हैं H positive ion multiply by A negative ion divided by H A. तो ये आपने लिखा जी के ए इक्वेशन नंबर वन, ये मैंने लिखा के ए इक्वेशन नंबर वन। अच्छा अब देखो थोड़ा सा और करो, आपको pH फाइंड करनी है, आपको pH फाइंड करनी है और pH का फार्मूला बच्चे क्या होता है, pH का फार्मूला है minus log of, minus log of H positive ion concentration, ये आपके pH का फार्मूला, ठीक है। तो आप मुझे बताएं इस रिएक्शन में कहीं आपको H plus नजर आ रहा है, रिएक्शन वन में H plus नजर आ रहा है, तो अगर मैं इसका माइनस लॉग लूंगा तो pH बन जाएगा। तो आप क्या करेंगे, आप इसको रीअरेंज करें H के रिस्पेक्ट से, तो हम कहते हैं रीअरेंज इक्वेशन वन, रीअरेंज इक्वेशन वन को आप रीअरेंज करो तो बच्चे आपके H plus का आंसर क्या आएगा, H plus equals to H A को मल्टीप्लाई कर दें, A माइनस को डिवाइड कर दें, तो बच्चे आपका आंसर आएगा K A multiply by H A concentration और A माइनस को डिवाइड कर दें, क्योंकि हमने H plus का आंसर निकालना है। गॉट, ये बच्चे आपका आंसर आ गया इक्वेशन नंबर टू।
अब आपने क्योंकि pH में माइनस लॉग आपको चाहिए, तब आप क्या करोगे, आप इसका बनाओगे we take taking log on both sides, taking log on both sides, आप दोनों साइड्स पे लॉग ले लें, दोनों साइड्स पे लॉग ले लें, तो बच्चे क्या बनेगा, log of H positive ion concentration, ठीक है, मैं दोनों साइड पे लॉग ले रहा हूं, लॉग ऑफ के ए, ठीक है जी, इसका हम लोग क्या ले रहे हैं जी, लॉग ले रहे हैं, मल्टीप्लाई बाय कंसंट्रेशन को इकट्ठा कर लें, H A concentration divided by A minus concentration. मैंने बच्चे दोनों साइड पे लॉग ले लिया। अब जरा इसको अप्लाई करते हैं, log of H positive ion equals to log of first term K A, second term का जब लॉग लोगे तो साइन क्या आएगा, प्लस का, दैट्स द रूल। जब दो टर्म मल्टीप्लाई हो रही हो उनका आपने लॉग लेना है तो आपको सेंटर में लगाना पड़ेगा प्लस, तो लॉग ऑफ एच ए कंसंट्रेशंस को सेपरेट नहीं करना, कंसंट्रेशंस को सेपरेट नहीं करना। अच्छा लास्ट स्टेप जी, multiplying minus one, multiplying minus one on both sides, आप दोनों साइड्स पे माइनस वन मल्टीप्लाई कर दें तो क्या बच्चा आएगा, माइनस से मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं, क्योंकि माइनस लॉग पी के इक्वल होता है, हम बात पढ़ चुके हैं ना, तो ये आपका पूरा क्या बन जाएगा pH. दोनों साइड पे negative multiply log of K A plus minus log of plus into minus minus log of H A multiply by A minus concentration here, ये आपकी आ गई इक्वेशन नंबर थ्री। अब मुझे बताएं जी, माइनस लॉग ऑफ एच किसके इक्वल होगा, माइनस लॉग ऑफ एच किसके इक्वल होगा, माइनस लॉग ऑफ के ए किसके इक्वल होगा, ये आपका होगा pH के equal, that's equal to P K A. तो अब आप क्या करोगे, इन दोनों की वैल्यू को थ्री में डाल दो, put in three, put in equation three, ये आप पुट कर दें थ्री में, तो आपका फाइनल आंसर क्या होगा, मैं ये साइड इरेज कर रहा हूँ, ठीक है, ये साइड में बच्चे इरेज करूंगा। Now we write the final answer as जी, ये पूरी टर्म, ये पूरी टर्म इक्वल है pH के, सो वी राइट फाइनली क्या बनेगा बच्चे, pH that's equal to, ये पूरी टर्म किसके इक्वल है जी, पी के ए, तो pH equal to P K A minus log of, अच्छा थोड़ा ध्यान देना, थोड़ा सा ध्यान देना, एच ए क्योंकि हम जनरल डेरिवेशन कर रहे हैं, जनरल बात करने जा रहे हैं, एच ए रिप्रेजेंट कर रहा है एसिड को, HA represent कर रहा है एसिड को, तो मैंने यहाँ पे HA के बजाय एसिड लिख दिया, ठीक है। और ए नेगेटिव क्या था, आपने ए नेगेटिव का साल्ट लिया था, तो यहाँ हम लिखते हैं जी एसिड बाय साल्ट कंसंट्रेशन। तो ये बच्चे आपका निकल आया फार्मूला, इसको नाम देते हैं Henderson's equation. Also we write as pH equals to, क्योंकि अक्सर बुक में यहाँ प्लस लिखा होता है, अगर यहाँ प्लस करना है तो क्या करेंगे, इन टर्म्स को ऑपोजिट कर दें तो साइन प्लस हो जाएगा, तो क्या बच्चे बनेगा, log of salt concentration divided by acid concentration. तो ये बच्चे इसका नाम है, इन दोनों का नाम है Henderson's Equation. या आपको buffer का pH निकालना है, buffer का pH निकालना। आल्सो वी राइट, अगर हमें कह दे pOH फाइंड करें तो हम क्या करेंगे जी, pH एसिड के लिए टर्म यूज करते हैं तो बेस के लिए क्या यूज करेंगे, pKb plus log of salt divided by salt divided by base. Acid के बजाय क्या आ जाएगा जी, बेस आ जाएगा। Ideal buffer solution, what are ideal buffer solutions? ये आइडियल buffer क्या होता है, ऐसा buffer जिसके अंदर साल्ट और एसिड की कंसंट्रेशन आपस में इक्वल हो जाए। साल्ट और एसिड की अगर बेस की बात करें तो वो भी ठीक है, ठीक है, अगर क्योंकि जब एसिड की बात करेंगे तो pH लेंगे और अगर बेस की बात करेंगे तो pOH लेंगे। तो we define as the buffer, the buffer solution, define कर लें the buffer solution in which concentration of salt, concentration of salt and acid and concentration of acid becomes equal, becomes equal. इसको बच्चे हम नाम देते हैं आइडियल buffer, ठीक है। तो यहां मेंशन करेंगे दैट इज क्या बच्चे, salt concentration becomes equal to acid concentration. तो मुझे बताओगे, <coughs> सो वी राइट, ये कहते हैं जी for Henderson's equation pH equals to pKa plus log of salt over acid. ये मैंने लिखी है Henderson Equation, अभी आपने ड्राइव की है, अभी आपने ड्राइव की है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों इक्वल हैं, तो मुझे बताएं क्या बनेगा, pH equal to pKa plus log of salt acid के इक्वल है, तो क्या बनेगा, acid concentration divided by acid concentration.
मैंने साल्ट की कंसंट्रेशन को एसिड के इक्वल कर दिया, तो एसिड एसिड से कैंसल, तो बच्चे क्या बनेगा फिर? We write pH equals to pKa plus log of 1, cancel होके 1 आ गया, और you know that log of 1 तो 0 होता है, तो we say pH equal to pKa। तो एक और डेफिनेशन क्या बनेगी कि for ideal buffer solution pH becomes equal to pKa। Define buffer capacity. अच्छा, buffer कैपेसिटी क्या होती है कि buffer की रेंज, buffer जो है कहाँ तक pH को मेंटेन कर सकता है, तो buffer की एबिलिटी कि वो कहाँ तक pH को कंट्रोल कर सकता है, उसे क्या बोलते हैं? Buffer कैपेसिटी। तो लिख लें the ability of buffer to maintain, to maintain pH values, to maintain pH values.